करनाल पुलिस के CIE शाखा के हाथ बड़ी सफलता लगी है पुलिस ने एक ब्लाइंड मर्डर गुथी सुलजाते हुए दो आरोपियों को गिरफतार किया है यहां हम आपको बता दे कि महिंदर सिंग निवासी लाडवा जिला कुर्शेतर ने एक ट्रक चालक के खिलाफ थाना सदर करनाल में शिकायत दी थी कि वह अपने साथियों के साथ अपने कैंटर में लाडवा से करनाल की ओर जा रहा था जो उनके पीछे पीछे एक यूपी नमबर ट्रक भी आ रहा था उसने बताया कि गाम रंबा शेतर में करनाल इंद्री रोड़ पर उसने एक धाबा पर अ थाना सदर पुलिस द्वारा उसकी शिकायत पर मामला दर्च किया गया यह मामला जैसे ही स्पी सुरेंदर सिंग भोरिया के संग्यान में आया तो उन्होंने मामले की गंभीटा को देखती हुए करणाल पुलिस की क्राइम यूनिट इंचार्ज निरक्षक दिपेंदर राना को सोगी जाज के दुरान घटना सल का रिक्षन किया गया जो ट्रक नंबर पुलिस टीम के पास था उसके विशे में पता लगाया गया उपनी रिक्षक रमेश कुमार वो उनके टीम ने मामले में आरोपी आकाश वर सन्नी पेसवाडी बावली थाना बढ़ोद जीला बागपत यूपी को पानी पत से गिरफतार किया पुलिस ने आरोपी को अदालत के सामने पेश करके रिमान हासील लिया गया और अदालत के आदेश पर उन्हें जीला जेल कर नाल भेश किया गया अन्नौन बढ़र था जो यह 13 नुमंबर की गटना है महिंदर सिंग नामकाय के व्यक्ति अपना ट्रक लेकर जजजर के लिए निकला था साथ में तीन नेबर वाले व्यक्ति थे उसके साथ में जब वो रवा चोक की क्रोंष कर गया किसी होटल पर चाई बेढ़ने के लिए के रोखा वहां किसी अननोन ट्रक था उसमें दो तीन चार विक्ति बैठी थे उनके साथ उनके काहा सूनी होगी तो वहां से चल पड़े आगे जो अन्नोन ट्रक वाले जो तीन-चार वाले जो तीन-चार वाले आगे इनको रस्ता देकर रोका और इनकी रोड बगारा से मारपीट करके इनकी एक की हत्या करती उसमें जिसमें एफईयाद 1153 पीयस सदर में दर्जुई थी और उसकी इन्वेस्टिगेशन से येवन को दी गई थी तो इस इन्वेस्टिगेशन में हमने ट्रक को अदेंटिफाइए किया टेकनिकल अपना सर्वीलन्स से डाटा से सीसिटी फूटेज बगारा से ट्रक को अदेंटि कितने लोगों ने किया को यह चार व्यक्ति चार व्यक्ति जिन हत्य की और चारों बागपत यूपी के रहने वाड़े हैं और इनके और उल्रेड़ी चार चार पांच पांच दरजनों मुकत में इनके खिलाफ दरज और अब तो दो मुल्जी में तो अभी 307 में रिसेंट आज रिमान लिया जाएगा और एक आज रिमान लिया गए आज जे बीडी बैंकेट्स एंटरप्राइज एसे ही लेटेस को बरेपाने के लिए बैल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख शेयर और सब्सक्राइब करें हैंने वादी